Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए हिंदी का टेस्ट लेकर के आया हूं। ध्यान रखना, ये टॉपिक वाइज टेस्ट नहीं है। टॉपिक वाइज सीरीज आपकी अलग चल रही है, जो मैं दोपहर के तीन बजे आपको हिंदी टॉपिक वाइज पढ़ा रहा हूं। ये आपका बिल्कुल मिक्स टेस्ट है या रेगुलर टेस्ट है, जिसमें टेस्ट नंबर 21 है। इससे पहले 20 वीडियो में प्रोवाइड करवा चुका हूं हिंदी की, तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। अलग से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों, इस वीडियो की पीडीएफ और डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ सर लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने, ठीकरे की मांगनी या ठीकरे की मंगनी, ये आपका जो उपन्यास है ये किसका उपन्यास है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा हार्ड क्वेश्चंस भी है। ठीकरे की मंगनी, ये जो आपका उपन्यास है, इनकी जो लेखक है वो है आपका नासिरा शर्मा। नाम आपने जरूर सुना होगा क्योंकि एक प्रख्यात कृति है इनकी, कागज की नाव। कागज की नाव की जो लेखिका है वो आपकी नासिरा शर्मा है। मोस्टली यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, लेकिन अगर आप पढ़ रहे UPSI लेवल का तो थोड़ा एक कदम आगे बढ़ना पड़ेगा। तो ठीकरे की जो मंगनी उपन्यास है ये नासिरा शर्मा का है, समझ गए। पारिजात, ये भी एक उपन्यास या इनकी कृति है, वो भी नासिरा शर्मा की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है। चारों ही ऑप्शंस आपके सामने है, वीडियो को पॉज करो आराम से और आंसर बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है वो शुद्ध है। क्वेश्चन नंबर टू, आसमान में घने बादल छाए हुए हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट है। आसमान से गलत, आसमान को गलत, आसमान पर गलत, आसमान में, ठीक है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? मोस्टली जो आपकी कृतियां या पुस्तकें पूछी जाती हैं वो इसलिए ही पूछी जाती हैं क्योंकि उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार या कोई बड़ा पुरस्कार हिंदी साहित्य का मिला होता है। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा है कि उन्नीस सौ बयासी में किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा महादेवी वर्मा। और किसके लिए मिला था इन्हें? तो इनको यामा इनकी प्रमुख कृति है, इसके लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो सर तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब किसी वाक्य को अर्थों के आधार पर सजाया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं? देखो, जब अर्थ के आधार पर सजाया जा रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे? तो उसको हम कहेंगे क्या? अर्थालंकार। आप सभी लोग जानते हैं अलंकार के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, एक तो शब्दालंकार, दूसरा अर्थालंकार। जहां शब्दों में चमत्कार हो तो वहां शब्दालंकार होता है, और जहां अर्थों में, अर्थों के आधार पर किसी, किसी वाक्य को सजाया जाए तो वहां अर्थालंकार होता है। तो यहां पर तीसरा ऑप्शन सर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, दोस्तों, अगर आपकी जानकारी के लिए बता दूं, मैं अनअकैडमी पर डेली बेसिस पे आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास लेकर के आ रहा हूं हिंदी की। हिंदी वहां पर मैं आपको टॉपिक वाइज क्लियर कर रहा हूं। कुछ ऐसे बच्चे जिनको हिंदी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ना है और बिल्कुल UPSI लेवल की, तो एक बार क्लास में जुड़ करके देखो। अगर आपको मजा ना आए कोई दिक्कत नहीं है, क्लास मत लेना फिर, लेकिन एक बार अगर आ जाओगे ना, मेरा आपसे वादा है कि आप छोड़ करके नहीं भागोगे क्लास, और अंत तक जब तक कि आपकी UPSI की मैं प्रिपेयरिंग करवा रहा हूं तब तक आप हमारी क्लास में जुड़े रहोगे। रोज सुबह 11 बजे क्लास होती है, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दे रहा हूं, तो वहां से आप अपनी क्लास में आ जाइएगा और अपनी तैयारी को और बेहतर करिएगा। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हैं कि अगर आप अनअकैडमी के ऐप को पहली बार डाउनलोड कर रहे हैं, लर्निंग ऐप को, तो आपको क्लास को अनलॉक करना पड़ेगा। अनलॉक कोड है INDIANSTUDY, जो कि अपने चैनल का नाम है। क्लास अनलॉक हो जाएगी, आराम से अपनी क्लास का फायदा उठाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, आग लगने पर कुआं खोदना। दिए गए विकल्पों में से लोकोक्ति का सही अर्थ बताइए कि इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या हो जाएगा, आग लगने पर कुआं खोदना। क्वेश्चन नंबर फाइव, जल्दी बताइए, ऑप्शंस आपके सामने चारों लिखे हुए हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, विपत्ति आ जाने पर तुरंत समाधान खोजना, यानी कि पहला ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जड़ का विरुद्धार्थी शब्द निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा होगा? जड़ का आपको विलोम शब्द बताना है सर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो जल, जड़ का विरुद्धार्थी शब्द या विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो जड़ का जो विलोम शब्द होगा वो होगा आपका चेतन। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका के दिए गए विकल्पों में रेखांकित शब्द जो प्रायः एक वचन में ही प्रयुक्त होते हैं उसका चयन कीजिए। कौन से शब्द का प्रयोग हम हमें से एक वचन के रूप में करते हैं, जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो यहां पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, वर्षा। इसी वर्ष भी उड़ीसा में बहुत कम वर्षा हुई। वर्षा जो है इसका प्रयोग हम एक वचन के रूप में करते हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। वर्षा शब्द सदैव एक वचन में प्रयुक्त होता है, जबकि इसका जो बहुवचन नहीं बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका दिए गए विकल्पों में से कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है? स्त्रीलिंग शब्द आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एट, जल्दी बताइए। प्रकृति, प्रकृति शब्द जो है वो आपका स्त्रीलिंग शब्द है, जबकि अध्यक्ष, दुपट्टा और महोदय ये सभी पुल्लिंग शब्द है। दिए गए वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन, जल्दी से बताइए कि शुद्ध वाक्य क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, श्री राम और रावण के बीच घोर युद्ध हुआ। चौथा दूसरा ऑप्शन जो है बिल्कुल शुद्ध है। देखो, यह लड़की ने कोई काम ठीक से नहीं किया, यहाँ पर आपकी अशुद्धि है। रविवार को हम चर्च को जाते हैं, ये भी गलत है। दुर्जन लोगों को सुधारना कठिन है, कठिन तो गलत ही लिखा हुआ है, ये आप ही आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हे भगवान फिल इन द ब्लैंक्स, मेरी इच्छा पूरी करो या मेरी मेरी रक्षा करो, सॉरी मेरी रक्षा करो। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन कीजिए कि ये इसमें आपको बताना है रिक्त स्थान के स्थान पर क्या आएगा।
क्वेश्चन नंबर टेन, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये विस्मयादि बोधक चिन्ह आएगा। हे भगवान, हे भगवान के बाद जो आपका चिन्ह आएगा वो कौन सा चिन्ह आएगा? विस्मयादि बोधक, जो कि आपका डंडा बिंदी होता है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया जैसे हे भगवान मेरी इच्छा पूरी करो, ठीक है, हे अरे ओ, इन शब्दों के बाद जो चिन्ह आते हैं वो आपके विस्मयादि बोधक ही चिन्ह कहलाते हैं। दिए गए विकल्पों में से पुल्लिंग शब्द आप छांटिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? जीरा, जीरा शब्द जो है वो एक पुल्लिंग शब्द है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। फांस किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फांस किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा संजीव। जी हाँ दोस्तों, फांस जो है ये संजीव की रचना है। पहला ऑप्शन करेक्ट। बिंदु का बहुवचन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिंदु का बहुवचन क्या होगा? जल्दी बताओ। तो सर बिंदु का जो आपका बहुवचन होगा वो क्या होगा? बिंदु ही होगा, यानी कि दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करना है। फिल इन द ब्लैंक्स, बच्चे ने आग से सबको बचाया था और पुरस्कृत किया गया। आपको बताना है कि दोनों ही फिल इन द ब्लैंक्स के स्थान पर सुइटेबल वर्ड बताना है। जिस बच्चे ने आग से सबको बचाया था उसको पुरस्कृत किया गया, पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निर्मल का विलोम शब्द दिए गए विकल्पों से आपको बताना है, कौन सा निर्मल का विलोम शब्द होगा सर? तो निर्मल का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो निर्मल का विलोम शब्द होगा मलिन। चौथा ऑप्शन करेक्ट। मैया मोरी में तो नहीं माखन खायो, इस पंक्ति में माँ व्यंजन की आवृत्ति हुई है। वर्ण की आवृत्ति किस अलंकार में होती है? आप सभी लोग बताइए। जब एक ही वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है सर? वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका बालू से तेल निकालना, दिए गए विकल्पों में से सही मुहावरे का सही अर्थ बताइए कि बालू से तेल निकालना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? असंभव को संभव करना। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। तमस शब्द का समानार्थी शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा होगा? तमस का आपको समानार्थी शब्द बताना है। तो तमस का समानार्थी शब्द क्या होगा? तो तमस का समानार्थी शब्द होगा अंधकार। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा? दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि जो असफलता से नहीं घबराता वही फिल इन द ब्लैंक्स का स्वाद चख पाता है। दिए गए विकल्पों में से सुइटेबल वर्ड आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो असफलता से नहीं घबराता वही सफलता का स्वाद चख पाता है, यानी कि चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट होगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2013 में धूल पौधों पर के लिए गोविंद मिश्र को किस पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया? जल्दी बताओ। 2013 की बात जरूर है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपके सामने ये क्वेश्चन आया है। धूल पौधों पर ये किसकी कृति है? गोविंद मिश्र की है। इसके लिए इनको 2013 में कौन सा पुरस्कार मिला था? तो आपका सही आंसर होगा सर सरस्वती सम्मान। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका दिए गए विकल्पों में द्रविड़ परिवार की भाषा कौन सी है? जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर 24, द्रविड़ परिवार की भाषा आपसे पूछी है।
तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? कन्नड़। कन्नड़ जो है ये द्रविड़ परिवार की भाषा है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। सूर सागर किसकी रचना है? इससे सिंपल क्वेश्चन तो पूरी हिंदी में नहीं होगा। आगे सूर जुड़ा तो इसलिए आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? सूरदास। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। आसक्ति शब्द का अर्थ क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, आसक्ति शब्द का अर्थ क्या होगा? तो आसक्ति शब्द का अर्थ क्या होगा? आपका सही आंसर होगा अनुराग, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आप लोगों के लिए हर एक मुमकिन कोशिश कर रहा हूं मैं कि आप लोगों के UPSI में कम से कम हिंदी में 80 प्लस नंबर आए, ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है। वादा तब है जब डेली बेसिस पे मेरी वीडियोस को देखोगे और घर पे प्रैक्टिस करोगे, तब जाके आप 80 प्लस नंबर आसानी से लेकर के आ जाओगे, इस बात की गारंटी है। बाकी मैथ के कुछ ऐसे टॉपिक जहां से क्वेश्चंस आते ही है वो भी मैं आपको पढ़ा दूंगा और रीजनिंग भी आपकी प्रैक्टिस करवा दूंगा और जीके के टेस्ट तो चल ही रहे हैं। हर मुमकिन प्रयास कर रहा हूं कि आप लोगों को सिलेक्शन दिला चुकूं। इसलिए दोस्तों मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि वीडियो अगर अच्छी लगे तो केवल 500 लाइक का टारगेट रख रहा हूँ अभी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचाइए, क्योंकि आपका एक लाइक he मुझे इतना मोटिवेशन दे पाता है ताकि मैं डेली बेसिस पे आपको वीडियो प्रोवाइड करवा पा रहा हूँ। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोग बड़ी बड़ी गाड़ियां लेकर आ रहे थे, वाक्य का काल पहचानिए कि इस वाक्य में कौन सा काल है। क्वेश्चन नंबर 27, तो इस वाक्य में अपूर्ण भूतकाल है क्योंकि आ रहे थे, पूर्ण नहीं हुआ, ये आ रहे थे, घटित घटित हो जाता है जब पूर्ण भूतकाल में आ जाता, ठीक है। मोहिनी तेज दौड़ती है, इस वाक्य में तेज क्या है जल्दी बताइए। एक इस वाक्य में तेज क्या है, तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा रीतिवाचक क्रिया विशेषण, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, अली कली की सौ बिंदु आगे कौन हवाल, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। क्वेश्चन नंबर 29, तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार हो जाएगा, यहाँ पर जो आपका अलंकार होगा वो होगा आपका अन्योक्ति अलंकार। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। जब आपको कल, अलंकार पढ़ाऊंगा तब ये सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अगर मैं अभी बताने बैठ गया तो वीडियो लंबी हो जाएगी, क्योंकि मैं टॉपिक वाइज आपको हिंदी कंप्लीट करवा रहा हूँ, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करना है। सावित्री को सत्यवान के प्राणी प्राणों की चिंता में फिल इन द ब्लैंक्स और फिल इन द ब्लैंक्स नहीं लग रही थी। क्वेश्चन नंबर 30, तो सही आंसर हो जाएगा सावित्री को सत्यवान के प्राणों की चिंता में भूख और प्यास नहीं लग रही थी, तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य का चयन करना है। वे दिन गए जब लोग मेहमान फिल इन द ब्लैंक्स देखकर अपने फिल इन द ब्लैंक्स धन्य समझते थे। तो वे दिन गए जब लोग मेहमान को देखकर अपने को धन्य समझते थे, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेता का स्त्रीलिंग रूप विकल्पों में से कौन सा होगा। कल किसी बच्चे ने इस क्वेश्चन का आंसर मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछा था कि सर नेता का विलोम शब्द क्या, सॉरी स्त्रीलिंग क्या होगा। तो देखो जैसे अभिनेता का अभिनेत्री होता, इसलिए दाता का दात्री होता, इसलिए नेता का नेत्री होता, पहला ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी गए ना उभरे मोती मानस चून, उपयुक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? ये आपका दोहा है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? श्लेष अलंकार। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका निम्नलिखित वाक्य में किस वाक्य में त्रुटि है? देश प्रेम के कारण ही किसी देश के निवासियों में उसके देश के प्रति श्रद्धा की भावना जागृत हुई। अब बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, देश देखो गलत लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है? सा सलजम वाला आता तो बस तीसरे पार्ट में ही गलती है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। मंदिर में जाने के बाद मन को शांति मिली है, दिए गए वाक्य का काल पहचानिए। जाने के बाद, मंदिर में जाने के बाद, यानी कि पूरा घटित हो गया ये वाक्य, तो पूर्ण वर्तमान काल का आएगा ये, तो पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, दिए गए वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का पहचानिए, कौन सा वाक्य जो है वो शुद्ध है। Question number thirty six, question number thirty six, question number thirty six में सही आंसर बताइए। देश के लिए उसने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। आमोद शब्द का समानार्थी शब्द क्या होगा? आमोद का समानार्थी शब्द, समानार्थी का मतलब पर्यायवाची से होता है सर। आमोद का समानार्थी हो जाएगा हर्ष, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है, जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। तो यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? मजदूरों को अनेक काम हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट। देखो मजदूरों को अनेकों काम है, अनेक अपने आप में खूब खुद बहुवचन है, उसका बहुवचन नहीं होगा, यहाँ पर भी वही है, तो ये तो गलत हो ही गए। मजदूरों को अनेक काम है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन का कौन सा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर मजदूरों को अनेक काम है, है और है, यहाँ पर ध्यान रखना, इसलिए ये गलत होगा। गुड़ गोबर करना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, गुड़ गोबर करना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो सर इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा मजा कर कर करना, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन से आपका कि अपने मेरे सॉरी अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता, दिए गए विकल्पों में से कहावत का सही अर्थ बताइए कि इस कहावत का सही अर्थ क्या है। तो दोस्तों ये थे आपके 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हिंदी के, जैसा कि आपके एग्जाम UPSI में आने हैं, पूरा कंप्लीट करवा दिया। वीडियो को सपोर्ट करोगे तो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा और मोटिवेशन तो ऑलरेडी मिल ही रहा है, और अगर आप करते रहोगे वीडियो को सपोर्ट तो और ज़्यादा मिलता रहेगा और आगामी आने वाले दिनों में बहुत अच्छी मैं UPSI की तैयारी आपकी करवा सकूँगा। आप लोगों से विनती है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।